नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के बारे में चर्चा करना चाहूँगा। आज का जो विषय है वो है Wind chime, यानी पवन घंटी। Wind chime क्या होती है? एक घंटी होती है जिसमें लंबी लंबी पाइप्स लगी होती है और वो हवा के प्रेशर से बजती रहती है। ये Wind chime आपके घर के अंदर बेवजह का डिप्रेशन बना हुआ है, टेंशन बनी हुई है, उस टेंशन को काफ़ी हद तक कम कर सकती है। यदि Wind chime आपके घर के सही दिशा में लग जाती है तो आपकी कई समस्याओं को दूर कर सकती है। आपको अपने घर की किस दिशा में Wind chime लगानी चाहिए और Wind chime किस प्रकार की आपको अपने घर के अंदर लेकर आनी है। सबसे अच्छी जोन Wind chime लगाने की कौन सी होती है? वो होती है नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट और वेस्ट जोन। इस जोन में आप अपने यहाँ Wind chime लगाते हैं तो आपके घर के अंदर खुशियाँ जरूर आएंगी। घर के अंदर डिप्रेशन बना हुआ है, टेंशन बनी हुई है, घबराहट बनी हुई है, कहीं हमारे साथ कुछ गलत ना हो जाए, तो आप अपने घर के नॉर्थ जोन में, नॉर्थ वेस्ट जोन में या वेस्ट जोन में Wind chime लगाएंगे तो आपको इस चीज़ से राहत भी मिलेगी और ये समस्या आपकी दूर भी होती चली जाएगी। Wind chime किस प्रकार की लगानी चाहिए, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। Wind chime आपकी कैसी होनी चाहिए? Wind chime आपकी मेटल की होनी चाहिए, एल्यूमिनियम की होनी चाहिए। जब आप मार्केट से Wind chime लेने जाएं तो Wind chime की जो आवाज़ है, जो ध्वनि है, वो आवाज़ आपकी मधुर होनी चाहिए। जो आवाज़ कानों को अच्छी ना लगे वो Wind chime आपने नहीं लेनी है, यानी कि चुभने वाली आवाज़ की Wind chime आपने नहीं लेनी है। क्योंकि मार्केट में बहुत सारी Wind chime आती है, कुछ Wind chime ऐसी आती है जिनकी आवाज़ अच्छी नहीं होती और कुछ Wind chime ऐसी आती है जिनकी आवाज़ बहुत ही मधुर होती है। जब हम उसको सुनते हैं तो ऐसा मन करता है कि उसको हम बार-बार सुनते रहें। आप अपने घर के नॉर्थ में, नॉर्थ वेस्ट में और वेस्ट जोन में Wind chime लगा सकते हैं। ध्यान रखना है, अगर आपके यहाँ नॉर्थ में दरवाज़ा है या खिड़की है तो दरवाजे के आसपास आप अपनी Wind chime लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है दरवाजे के बीच में आपने Wind chime को नहीं लटकाना है, क्योंकि दरवाजे के बीच में जब आप Wind chime लगाते हैं तो कुछ समय बाद वो Wind chime टूट जाती है। टूटी हुई Wind chime कभी भी घर के अंदर नहीं लगानी चाहिए।
आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कहीं तक कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा और बेवजह का डर बना हुआ है, टेंशन बनी हुई है, तो आप अपने घर के अंदर Wind chime नॉर्थ में, नॉर्थ वेस्ट में और वेस्ट जोन में ज़रूर लगाएं, आपको राहत ज़रूर मिलेगी। Wind chime आप अपने यहाँ ग्राउंड फ्लोर पर, फर्स्ट फ्लोर पर और सेकंड फ्लोर पर, साथ में टेरिस है तो टेरिस पर भी ज़रूर लगाएं। ऐसा करने से आपके घर के अंदर खुशियाँ ज़रूर रहेंगी। आप अपने यहाँ ईस्ट में यानी पूर्व दिशा में या आग्नेय कोने में Wind chime लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अपने यहाँ लकड़ी की Wind chime लगा सकते हैं। लकड़ी की Wind chime भी लगाते समय ध्यान रखना है, जब आप Wind chime लेने जाए तो उस Wind chime की आवाज़ भी मधुर होनी चाहिए। ऐसे ही आप अपने घर के साउथ वेस्ट में और नॉर्थ ईस्ट में भी Wind chime लगाना चाहें तो वहाँ पर भी Wind chime लगा सकते हैं। वहाँ पर आप मिट्टी की Wind chime लगाते हैं तो वो भी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी और गोल्डन कलर की, येलो कलर की Wind chime भी लगाते हैं तो वो भी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। ऐसे ही कुछ Wind chime सिरामिक की भी आती है, वो Wind chime आप अपने यहाँ साउथ वेस्ट में भी लगा सकते हैं और नॉर्थ ईस्ट में भी लगा सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको कुछ खास बातें और बताना चाहूँगा। आपके यहाँ पंखे आवाज़ करते हैं, मोटर आवाज़ करती हैं या दरवाजे आवाज़ करते हैं तो उनको भी आप स्मूथ कराएं। ऐसा करने से भी आपके घर के अंदर खुशियाँ ज़रूर रहेंगी, घर का माहौल अच्छा होता चला जाएगा। आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि बंसल जी द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी सही है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो आप अपने यहाँ पर, जैसे मैंने आपको बताया कि Wind chime किस दिशा में कैसी लगानी चाहिए, उस प्रकार से आप अपने यहाँ पर Wind chime लगा सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। आपकी समस्या का समाधान Wind chime लगाने से ज़रूर हो जाएगा। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 500 के करीब वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। हाँ, मैं आपको एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, मेरी वीडियो को एक बार नहीं कई बार ज़रूर देखें, समझें, विचार करें। आपको लगता है वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर बदलाव कर सकते हैं। आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे और आप मेरी पुरानी वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।